Jallianwala bagh कांड ने सिर्फ पंजाब को नहीं बल्कि आज़ादी से पहले के भारत को हिलाकर रख दिया था। उस वक्त के ब्रिटिश सरकार ने घटना की निंदा की थी। विंस्टन चर्चिल उन दिनों ब्रिटेन के युद्ध मामले के मंत्री थे। उन्होंने 1920 में इसे राक्षसी घटना करार दिया था। जलियांवाला बाग़ कांड पर रिसर्च के दौरान मुझे 1919 में छपे ब्रिटेन के कुछ अखबार देखने का मौका मिला। ये कुछ मिसालें हैं जो दिखलाती है कैसे यूके की मीडिया ने जलियांवाला बाग़ कांड की रिपोर्टिंग की थी। कुछ अखबारों ने ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर की कड़ी आलोचना की थी, लेकिन कुछ ने उन्हें हीरो भी करार दिया था। बीबीसी ने जनरल डायर की फैमिली से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने बात करने से मना कर दिया। ये कैक्सटन हॉल है लंदन में। एग्जैक्टली इस जगह पे 1940 को उधम सिंह ने गोली मारकर माइकल ओडवायर की हत्या की थी। माइकल ओडवायर पंजाब के लेफ्टिनेंट गवर्नर थे जब ये मैसेकर हुआ था और उधम सिंह ने दो गोली मारकर माइकल ओडवायर की हत्या की थी एक रिवॉल्वर के साथ। कई लोगों को जानकारी नहीं है, लेकिन उधम सिंह ने इसी पब से वो रिवॉल्वर खरीदी थी जिससे उन्होंने ओडवायर की हत्या की थी। उधम सिंह जलियांवाला बाग़ कांड में जिंदा बचने वालों में से एक थे। इस घटना के 21 साल बाद वो हवाई रास्ते से यूके पहुंचे। उनका मकसद ओडवायर से इस हत्याकांड का बदला लेना था। मैं हरसेव बेन से मिलने आई हूँ। हम उनसे जानेंगे कि जलियांवाला बाग़ कांड पर प्रधानमंत्री थेरेसा मे के ताज़ा बयान पर यूके में रहने वाले भारतीय समुदाय क्या सोचती है।
यहाँ पर तो एक ही चीज़ अधूरी थी कि जो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो माने कि बहुत गलत हुआ है, ये जुल्म हुआ है, हम अपने अपनी जिम्मेवारी समझते हैं, हम रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं और आगे के ना हो इसके लिए हम ये कदम उठाते हैं। तो उन्हें ये एक मौका गवा दिया, सुनहरी मौका उन्हें मिला था।
जलियांवाला बाग़ की घटना के 100 साल के मौके पर यूके में कल कई कार्यक्रम रखे गए हैं। गगन सभरवाल, BBC News, London.